नमस्कार, मैं Vikas easy solution YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर पहले online ITI info YouTube channel था जिसका ही नाम बदल करके EasySolution किया गया है, तो आपको यहां पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो यहां पर आज हम बात करने वाले हैं अप्रेंटिसशिप का जो रिजल्ट अभी तक जिन साथियों का प्रोसीड नहीं हो पाया है या जिनका रिजल्ट नहीं दिख पा रहा है, उन सभी के विषय में यहाँ पर विस्तार पूर्वक बात करेंगे। और जिन साथियों का रिजल्ट में आ गया है, उनके डेट ऑफ बर्थ, नाम या एनी कोई प्रॉब्लम है तो कंप्लेंट करने के लिए कैसे करना है पूरा विस्तार से बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है, तभी आपको समझ में आ पाएगा। तो यदि वीडियो से इंफॉर्मेशन मिल रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। पर अब हम तो यहाँ बात करते हैं कंप्लेंट आपको कैसे करना है। तो यहाँ पर एक ये नीचे लाइन चल रही है, तो इसमें यहाँ पर ajay.bhagat68@gmail.gov.in ये मेल आईडी है। आप इस पर अपनी कंप्लेंट करके अपनी कंप्लेंट का समाधान करा सकते हैं। और इधर इन्होंने एक ऑप्शन भी दे दिया है, ये ऑप्शन ग्रीवेंस के नाम से, ग्रीवेंस या कंप्लेंट, ग्रीवेंस को कंप्लेंट भी कहते हैं। तो यहाँ पर ये ऑप्शन है, ये 31 जनवरी तक रहने वाला है, उसके बाद में उसको यहाँ साइड से हटा दिया जाएगा। तो जिन साथियों की प्रॉब्लम है वो यहाँ पर आकर ग्रीवेंस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे होंगे। अप्रेंटिसशिप ग्रीवेंस रजिस्ट्रेशन, जो दो यानी कि 108 और 109 बैच के कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर क्लिक करके अपनी कंप्लेंट करेंगे। जो साथी 110 बैच में हैं जिनकी प्रॉब्लम है तो वो यहाँ पर apprentice grievance registration number registration है जो 110 पर आप यहाँ पर अपनी कंप्लेंट को करेंगे। और अपनी कंप्लेंट का जो व्यू है देखने के लिए आपको करना है यहाँ पर व्यू अप्रेंटिस ग्रीवेंस, आप यहाँ से अपनी शिकायत को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम 110 बैच के साथी के लिए यहाँ पर आपको हम अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ कि कंप्लेंट आपको कैसे करना है। तो यहाँ पर अप्रेंटिस ग्रीवेंस रजिस्ट्रेशन 110 पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अगला पेज कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना होगा और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी होगी। उसके बाद में आपको ऑथेंटिकेट पर क्लिक करना होगा, आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। तो आपकी प्रोफाइल कुछ इस तरीके से ओपन होगी। तो यहाँ पर मैंने अप्रेंटिस ट्रेनी की पर्सनल इंफॉर्मेशन को यहाँ पे हाइड किया है। तो यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और इधर नेम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भी देखने को मिलेगी और उसके बाद में यहाँ पे आपको अपने पिताजी का फादर नेम भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनी की मैंने पर्सनल इंफॉर्मेशन को हाइड कर दिया है। यहाँ पर आपको अपना पूरा डिटेल, आपने कहाँ से अप्रेंटिस की है, स्टेबलाइजमेंट का नेम भी देखने को मिल जाएगा। और ख़ास बात है यहाँ पर जो सेलेक्ट ट्रेनिंग है, यहाँ पर जो है आपका ये टिक मार्क का ये यहाँ पे स्क्वायर बना है, इसमें आपको टिक मार्क का ऑप्शन लगाना ही होगा। और उसके बाद में आप थोड़ा जब नीचे बढ़ेंगे तो अगला पेज इस तरीके, सॉरी नीचे बढ़ेंगे तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको result not proceed, result proceed with incorrect mark इस तरीके से देखने को मिलेगा, result proceed with incorrect subject. तो यहाँ पर रिजल्ट not proceed जिन साथियों का है तो वो इस पर क्लिक करेंगे। और जिनकी जो भी प्रॉब्लम है, तो जैसे जिसका नाम या अदर मिस्टेक है, डेट ऑफ बर्थ संशोधन कराना है, तो वो यहाँ अदर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो उसके बाद में जो भी प्रॉब्लम है उसकी आपको एक स्क्रीनशॉट कर लेनी है और उस स्क्रीनशॉट को यहाँ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लिखा है, यहाँ पे चूज फाइल आ रही है, तो यहाँ पर आपको उसको अपलोड कर देना होगा। जैसे आप अपलोड करेंगे तो फिर उसके बाद में आपको नीचे बढ़ना है। जैसे नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, सबमिट और सेव एज ड्राफ्ट क्लियर। <coughs> यदि आप अपनी जो इंफॉर्मेशन दी है उसको सेव रखना चाहते हैं तो सेव एंड ड्राफ्ट पर क्लिक कर दीजिए।
ठीक है, और सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपकी जो कंप्लेंट है वो डिपार्टमेंट में पहुंच जाएगी और आपकी कंप्लेंट का फिर समाधान भी किया जाएगा। दोस्तों, यदि वीडियो से इंफॉर्मेशन मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। नमस्कार, धन्यवाद।